नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ऑनलाइन कोचिंग एकेडमी में। और अ, मैं स्वाति और आपको जो है ऑनलाइन कोचिंग करवाती हूँ और साथ ही साथ में आप हमारे साथ जुड़ के जो है अपनी तैयारी को और भी अच्छे बेहतर तरीके से कर सकते हैं। पिछले ही कल हमें जो है एक नोटिफिकेशन देखने को मिली है हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा एक एडवर्टाइज जो है वो जारी की गई थी, यानी कि पुलिस के लिए। तो आप सभी को पता है दो तीन दिन से जो है न्यूज़पेपर में पुलिस से रिलेटेड बहुत चीजें आ रही थी। तो आज इस वीडियो के जरिए जो है हम समझेंगे कि किस तरह से पुलिस का जो है क्या क्या चीजें रहेगी, कौन भर सकता है फॉर्म, कौन जो है पेपर दे सकता है, पेपर में जो है पैटर्न क्या रहेगा और आपका फिजिकल टेस्ट जो रहेगा वो क्या रहेगा, वो सारी चीजें, यानी कि इस पुलिस कांस्टेबल का जो आपको फॉर्म फिल करने को बोला जा रहा है इसके रिगार्डिंग जितनी भी चीजें हैं वो सारी की सारी हम डिटेल में इस वीडियो के अं-, अंत तक जो है देखेंगे। इसलिए लास्ट तक आप वीडियो के बने रहे हमारे साथ और इसी को जो है आगे हम कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं कि क्या बोला गया है इसमें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ओ आर ए यानी कि ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन है। इसके लिए जो भी कैंडिडेट कहते एलिजिबल है वो अपने फॉर्म को जो है 31/10/2024 तक जो है वेबसाइट में भर सकते हैं। वेबसाइट भी इन्होंने यहाँ पे दे रखी है। चलिए, तो पोस्ट कितनी बता रखी है पहले इन्होंने यहाँ पे देखिए, मेल्स के लिए फीमेल दोनों के लिए भर्ती आई है ये वाली हिमाचल प्रदेश में। अगर आप पुरुष हैं तब भी भर सकते हैं, महिलाएँ तब भी भर सकते हैं। तो कांस्टेबल, अ, पुरुष के लिए यानी कि, अ, कांस्टेबल मेल के लिए अगर हम देखें यहाँ पे तो 708 पोस्ट जो है हमें देखने को मिल रही है। डिस्ट्रीब्यूशन है अनरिजर्व के लिए 208 है, unreserved ward of freedom fighter के लिए हिमाचल प्रदेश के अगर कोई फ्रीडम फाइटर रहा है तो 19 है और बैकलॉग भी है तो 8 जमा 11 जो है बैकलॉग है। तो unreserved home guard of HP के लिए 54 है। ठीक है, तो ये पूरी डिस्ट्रीब्यूशन है। तो बहुत सारी ऐसी पोस्ट भी है जो बैकलॉग है, पहले की है, जो भरी हुई नहीं थी। फिर है एससी के लिए पोस्ट जो है, अगर आप फ्रीडम फाइटर ऑफ एचपी हैं तो 16 है, प्लस आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है 12 जमा 4 यानी कि पहले की भी कुछ बैकलॉग यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो वही यहाँ पे 19 बता रखा था कैसे है बैकलॉग के साथ, और यहाँ पे 16 जो है वो विद बैकलॉग है आपकी। फिर है एसटी, अगर आप एसटी जो है, हाँ, एसटी, यू आर में आते हैं यानी कि आप अनरिजर्व में आते हैं, एसटी में तो आपका हिमाचल प्रदेश में तो 20 सीट्स है आपकी। एसटी बीपीएल में आते हैं अगर आप हिमाचल प्रदेश के हैं तो 8 हैं, और ST home guard of HP में आते हैं तो 4 है आपकी। इसके अलावा ऊपर हमने एससी वाली देखी थी, उसमें बीपीएल ऑफ एचपी जो है वो 24 है और होम गार्ड के लिए 27 है। तो ST of ex serviceman के लिए एक है, बैकलॉग है वो, और ओबीसी यूआर यूआर के लिए जो है वो 81 है। तो इस तरह से यहाँ पे ओबीसी फ्रीडम फाइटर के लिए 14 है विद बैकलॉग है, और ओबीसी बीपीएल के लिए 25 है, ओबीसी होमगार्ड के लिए 22 है, OBC ward of ex serviceman के लिए 3 है बैकलॉग, और ईडब्ल्यूएस के लिए 68 है। EWS home guard of HP भी है तो उनके लिए 13 है। तो इस तरह से मेल वाली का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया। फीमेल वाली की बात करें तो 380 पोस्ट है, तो वो भी इसी तरह से आपको जो है डिस्ट्रीब्यूट की गई है। अब देखेंगे एक एक करके जो है इनके बारे में डिटेल में जाने की कोशिश करेंगे कि क्या क्या चीजें रहती है, कैसे कैसे सब चीजें रहती है। तो सबसे पहले देखते हैं हम फीमेल वाला। तो यहाँ पे हम जो है बात करते हैं फीमेल कांस्टेबल की। फीमेल कांस्टेबल की अगर बात करें, हमने कहा 380 पोस्ट निकली है, ठीक है। तो कहाँ पे कितनी डिस्ट्रीब्यूशन है वो एक बार आप खुद भी देख लेना। इसमें इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस क्या दी गई हैं, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वही पॉइंट्स यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाली हूँ। देखिए, एक तो आपको रिटन टेस्ट होगा, आपका पहले फिजिकल टेस्ट होगा और फिर बाद में रिटन टेस्ट होगा, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है, और hold e admit card duly issued by the commission, ये सब चीजें रहेंगी। आ, इसके बाद अपना जो भी आपने फिल करना है, चाहे आप ईमेल मेंशन कर रहे हो, मोबाइल नंबर, वो करेक्टली होना चाहिए पहली बात, क्योंकि बहुत बच्चे कई बार क्या करते हैं, कहते हैं कि बाद में वो चल नहीं रही है चीजें, तो ऐसा नहीं करना आपने बिल्कुल भी। इसके बाद बोला गया है कि अगर आप इसमें सिलेक्ट हो जाते हैं तो 9 मंथ आपकी ट्रेनिंग लगती है, ठीक है, ये बोला गया है। इसके अलावा और यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है आपका, तो अब देखते हैं कि इसमें list of document to be uploaded in the OTR, यानी कि आपने क्या क्या लिस्ट जो है वो अपलोड करनी है। एक तो मैरिट, आपका जो मैट्रिक का सर्टिफिकेट है, यानी कि 10th का सर्टिफिकेट, 12th का, अगर एनसीसी है आपके पास, ठीक है, तो वो वाला सर्टिफिकेट। इसके अलावा वैलिड कैटेगरी, अगर आप किसी भी कैटेगरी से संबंधित है, जैसे SC, ST, OBC, EWS, WFF, ये बार्ड ऑफ एक्स सर्विसेजमैन, तो इसका जो सर्टिफिकेट है वो आपको अपडेट करना है साथ में। इसके अलावा जो भी आपकी कास्ट है उससे संबंधित जो भी आपके, या फिर आप ट्राइब्स हैं या शेड्यूल कास्ट से हैं, तो वो आपने अपना वहां पे अपलोड करना है सर्टिफिकेट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
अगर आप होम गार्ड, ठीक है, अगर service certificate in case of H G candidate home guard issued by the commandant house guard, तो उनके द्वारा जो इशू किया गया है आपको वो आपने साथ में भरना है। साथ में आपने बोनाफाइड अपना हिमाचल प्रदेश हो, हिमाचल प्रदेश का कैंडिडेट होने के नाते आपको अपना प्रमाण पत्र देना पड़ता है बोनाफाइड का। साथ ही साथ में जो भी आपका टेंथ में और ट्वेल्थ में जो भी कैंडिडेट जहाँ से भी उन्होंने कर रखी है, तो कहीं से भी की हो आपने, लेकिन अगर आप बोनाफाइड हिमाचली हैं तो आप इसको अपना बोनाफाइड आप दिखाएँगे। साथ ही साथ में अगर आप मान लो ईडब्ल्यूएस है या बीपीएल है, ठीक है, तो वो भी आपकी फॉर्म के साथ जो है अटैच होगा, यानी कि वो भी आपका अपलोड होगा। तो ये सब चीजें हैं। कैटेगरी को क्लेम करने के लिए आप अपने जो है फॉर्म भरते समय जो है ध्यान रखें कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट देखते हैं, ये सब चीजें वही लिखी हैं। उसके बाद बात आती है कि कांस्टेबल में फीमेल की अगर बात करें, जनरल के लिए 104 है यूआर में, डब्ल्यूएफएफ में 09 है, बीपीएल में एक भी नहीं है, वार्ड ऑफ एक्स सर्विसमैन के लिए 31 है, एचजी के लिए 24 है, एक सौ अट्ठासठ जो है वो जनरल कैटेगरी के लिए, पैंसठ जो है, सॉरी पचासी जो है वो एससी कैटेगरी के लिए, एसटी के लिए 20 है, ओबीसी के लिए 72 है, ईडब्ल्यूएस में 35 है। टोटल कुल मिलाकर के 380 होगी। तो ये चीजें हमें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। चलिए इसके बाद बात करते हैं एज, कितनी एज होनी चाहिए। तो अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, ईडब्ल्यूएस है या वार्ड ऑफ एक्स सर्विसेज मैन है, 18 से 26 साल तक महिलाएँ जो हैं वो इसको फॉर्म जो है फिल कर सकती हैं। और साथ ही साथ में यहाँ बता रखा है age of, age as on one one दो हजार चौबीस, तो 1 जनवरी 2024 तक जो है आपकी कितनी एज होनी चाहिए, 18 से 26 के बीच में। फिर क्वालिफिकेशन जो है प्लस टू होनी चाहिए, सब में बता रखा है, साथ में हाइट लिख रखी है यहाँ पे। एस सी एस टी है तो अब भी ए तो 18 से 28 है। फिर ओबीसी बीस, ओबीसी है आप या OBC ward of ex serviceman है तो 18 से 28 है। होमगार्ड के लिए जो है जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस सबके लिए 18 से 29 है। एस सी एस टी के लिए 18 से 29 है। प्लस टू है, प्लस हाइट भी आपको यहाँ बता रखी है, पांच टू दो जो है वो जनरल के लिए है, एस सी एस टी के लिए जो है पांच, पांच है पूरी, फिर आपकी पांच दो ही है लगभग सब में। तो ये है फीमेल के लिए। इसके अलावा आपका रिटन टेस्ट होगा जिसमें आपको 90 मार्क्स का रिटन टेस्ट होने वाला है। हाइट के नंबर आपको 6 में से मिलेंगे, एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो 4 में से नंबर आपको मिल जाएँगे। ये चीजें हैं। देन यहाँ बता रखा है एक्सप्लेन करके कि कितनी हाइट है तो कितने नंबर आपको लगेंगे। इसके अलावा आपका जो फिजिकल टेस्ट होगा, फिजिकल एफिशिएंसी ऑफ कैंडिडेट देखी जाएगी। महिलाओं के लिए 800 मीटर रेस फॉर फीमेल, ये आपको 3 मिनट 45 सेकंड में कंप्लीट करनी है। हाई जंप है आपके लिए 1.10 मीटर का। फिर है 100 मीटर रेस है 17 सेकंड में, और वो आपका ब्रॉड जंप है 3 मीटर का। तो इसमें जो है मिनिमम थ्री अटेम्प्ट ही एलो है। तो ये सब चीजें जो है आपको यहाँ पे दे रखी हैं जो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अब हम बात कर लेते हैं पुरुषों के बारे में, यानी कि हम बात कर लेते हैं मेल के बारे में। तो मेल कैंडिडेट के लिए जो है पोस्ट कितनी निकली है, पोस्ट है आपके पास टोटल कितनी टोटल पोस्ट है भाई, सेवन जीरो एट, ठीक है, कितनी है, सेवन जीरो एट है। इसमें क्या क्या बोला गया है, मेजर मेजर चीजें देखते हैं। वही सेम है, नाइन मंथ की ट्रेनिंग होगी बाद में, वही सेम चीजें हैं, सेम डॉक्यूमेंट भी वही है, अपलोड सबको वही करने हैं। अब फर्क कहाँ आता है, फर्क आपका आता है यहाँ पे, एज सेम है। यहाँ पे जनरल के लिए कितनी अठारह से छब्बीस है, एस सी एस टी के लिए अठारह से अट्ठाईस है, OBC OBC ward of ex serviceman अठारह से अट्ठाईस, होमगार्ड अठारह से उनतीस, होमगार्ड S C S T अठारह से उनतीस। प्लस टू आपकी होनी चाहिए। हाइट में देख लीजिए, हाइट में डिफरेंस है, जनरल में पांच छह आपकी हाइट होनी चाहिए, एस सी एस टी या S T ward of ex serviceman पांच चार होनी चाहिए, ओबीसी और OBC ward of ex serviceman के लिए जो है पांच छह होनी चाहिए, होमगार्ड वालों के लिए पांच छह और home guard S C S T पांच चार होनी चाहिए, ठीक है। तो साथ में जो है चेस्ट फॉर कैंडिडेट भी बता रखा है, तो ये आप मेजरमेंट को देख सकते हो। चलिए, इसके अलावा सेम है, पेपर आपका रिटन टेस्ट होगा, हाइट और एनसीसी के सेम मार्क्स हैं आपके। Then उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बता रखा है कि अगर आपकी इतनी हाइट इतनी है, पांच से पांच सात से कम है तो आपको जीरो मार्क्स लगेगा, पांच सात है लेकिन पांच आठ से कम है तो एक मार्क्स लगेगा। इस तरह से ये हाइट के भी आपको मार्क्स मिलने वाले हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट आता है कि क्या इसमें रेस रहेगी, तो पुरुषों के लिए यानी कि मेल्स के लिए, मेल्स जो आपके कांस्टेबल होंगे उन फिफ्टीन हंड्रेड मीटर, पंद्रह सौ मीटर की रेस है, पांच मिनट तीस सेकंड में आपको कंप्लीट करनी है। हाई जंप है एक पॉइंट तीन पांच मीटर का और इसको तीन बार आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। सौ मीटर की रेस है, चौदह सेकंड में कंप्लीट करनी है। और ब्रॉड जंप है जो चार मीटर है और मैक्सिमम थ्री टाइम जो है आप इसको attempt, three attempt are allowed, तीन बार आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो ये सब चीजें थी जो आपके पुलिस के एग्जाम से रिलेटेड हैं, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फी भी बता देती हूँ, देखिए मेल कैंडिडेट के लिए जनरल, इकोनॉमिक वीकर, ईडब्ल्यूएस और एक्सेट्रा आप यहाँ पे देख सकते हैं छह सौ रुपया है। और male candidate S C, S T, OBC, EWS covered under URL और बीपीएल कैटेगरी इन हिमाचल, तो उनके लिए एक सौ पचास है। तो ये फीस स्ट्रक्चर भी मैंने आपको बता दिया।
पुरुषों के लिए मैंने यहाँ पे आपको सब चीजें यहाँ पे डिस्क्राइब करती है। अब बात आती है कि आपको तैयारी करनी है, आपको आपका मान लो आपका निकल जाता है, आपका जो है फिजिकल आप निकाल लेते हैं, लेकिन जब तक आपको रिटर्न नहीं निकलेगा तब तक तो फिर उस फिजिकल का भी कोई बेनिफिट नहीं है। तो रिटर्न की तैयारी करिए, आप ऑनलाइन हमारे पास कोचिंग कर सकते हैं, हमारे पास जो है सब बैच रहते हैं, फर्स्ट अक्टूबर से ही नए बैच शुरू हुए हैं पुलिस के। तो आप जो है हमारा बैच ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा ऑफिशियल नंबर है 7591046600। आप इस पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप इस पे जो है कॉल कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप इसी नंबर पर संपर्क करें। तो I hope आप सबको सब चीजें जो है आज क्लियर होगी होंगी। अगले उसमें अगली वीडियो में जो है हम देखेंगे किस तरह से आप पेपर को तैयार करेंगे, क्या-क्या सिलेबस रहेगा, क्या-क्या आपको पढ़ना है और क्या-क्या आपको छोड़ना है। चलिए, तो आज के लिए इतना काफी है, बाकी देखेंगे नेक्स्ट क्लास में यानी कि नेक्स्ट वीडियो में।